दिल्ली सहित देश भर में हेरोइन का इस्तेमाल काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। इस ड्रग्स की खेप का इस्तेमाल किस तरह से बढ़ा है, इसका अंदाज़ा एम्स की एक स्टडी से लगता है। इस स्टडी में बताया गया है कि रोजाना लगभग एक टन हेरोइन का नशा भारत में लोग कर लेते हैं। यह आंकड़े अपने आप में ही चौंकाने वाले हैं।
कोई चरस तो कोई शराब का बना शौकीन। सिगरेट, गुटखा, तंबाकू का नशा हुआ कम। अब तो नशेड़ियों की जिंदगानी बनी अफीम और हेरोइन। हेरोइन की खपत अब देशों में टनों के हिसाब से हो रही है। टन का पैमाना सुन ऐसा लगता है मानो हम किसी महँगे अनाज की बात कर रहे हों। हिंदुस्तान में हेरोइन की डिमांड इतनी बढ़ गई है कि रोजाना एक हजार किलो हेरोइन का कारोबार हो रहा है। यह खुलासा एम्स की एक स्टडी रिपोर्ट में सामने आया है।
एम्स की स्टडी के अकॉर्डिंग अगर नंबर ऑफ यूज़र्स के बेसिस पे कैलकुलेशन के बाद ये कहा जाता है कि इंडिया में one ton a day heroin consumption है।
चौंकिए मत, यह कारोबार नशेड़ियों से ज्यादा फायदे के चक्कर में हो रहा है। लोगों को पहले इसकी लत लगवाई जाती है ताकि इसका व्यापार फलता फूलता रहे। देश की राजधानी दिल्ली से लेकर बॉलीवुड तक तस्करों का जाल बिछा है। पिछले दिनों कई नामी सितारे भी ड्रग्स के केस में उलझे नजर आए। विदेशों से हेरोइन और अफीम की खेप भारत के अलग-अलग इलाकों में समुद्री मार्ग और हवाई मार्ग के जरिए पहुँच रही है।
जो भी ट्रैफिकिंग है उसके कई रूट्स हैं। एक रूट है सी रूट है। सी रूट में आप मेजर बल्क में ट्रैफिकिंग कर सकते हैं। सेकंड रूट है एयर रूट। एयर रूट में in the form of baggages. Third route है बॉडी कैविटीज़ में जहाँ स्वालो करके लाना, तो उन उस पर्टिकुलर मोडस ऑपरेंडाई में सबसे ज़्यादा पाया जाता है कि कैप्सूल फॉर्म में इंजेस्ट करके अफ़गानिस्तान से ये इंडिया में लाई जाती है और कुछ ये अफ्रीकन फ़्लाइट्स में भी देखा गया है, flights on African originating from Africa, वहाँ से भी ये इंजेस्टेड फॉर्म में इंडिया में कई बार सीज हुई है।
एनसीबी के जोनल डायरेक्टर केपीएस मल्होत्रा के मुताबिक पकड़ी गई ड्रग्स की असली मात्रा बताना मुश्किल है। अफगानिस्तान इन दिनों ड्रग्स उत्पादन में टॉप पर है, जहाँ से भारत समेत दुनिया के कई देशों में प्रतिबंधित ड्रग्स की सप्लाई हो रही है।
हेरोइन इनवेरिएबली इंडिया में दो एक्सटर्नल सोर्सेज से आती है। एक सोर्स तो सेंट्रल एशिया में अफ़गानिस्तान एरिया, जिसे हम इन गोल्डन क्रिसेंट के नाम से जानते हैं, जिसमें तीन कंट्रीज़ का नाम आता है, Afghanistan, Iran and Pakistan. But recent statistics के हिसाब से, आईएनसीबी के डेटा के हिसाब से अफ़गानिस्तान सबसे ज़्यादा ओपियम और हेरोइन प्रोड्यूसिंग स्टेट है, जहाँ से uh, ये इंडिया एंड वर्ल्ड वाइड सबसे ज़्यादा भेजी जाती है। इसके अलावा म्यांमार, जो कि गोल्डन ट्रायंगल का पार्ट है, वहाँ पे भी ओपियम प्रोड्यूस होती है, वहाँ भी केमिकली ऑल्टर करके इसे हेरोइन में कन्वर्ट किया जाता है। नॉर्थ ईस्ट के रास्ते के थ्रू वो इंडिया में वहाँ से एंटर करती है।
हेरोइन की तस्करी में शामिल म्यांमार के तस्कर उत्तर पूर्वी राज्यों के रास्ते भारत में हेरोइन खपाते हैं। यह हेरोइन दिल्ली एनसीआर, यूपी, पंजाब जैसे कई राज्यों के विभिन्न इलाकों में भेजी जाती है। एनसीआर में होने वाली अधिकांश रेव पार्टी में हेरोइन का इस्तेमाल किया जाता है। अभी के समय में एक ग्राम हेरोइन दो से तीन हजार रुपए में दिल्ली एनसीआर में उपलब्ध हो जाती है।
2018 में 19 में अफ़गानिस्तान में मेजर बम्पर प्रोडक्शन हुई थी और उसके कारण हेरोइन का रेट इंटरनेशनली डाउन आया बिकॉज़ प्रोडक्शन काफ़ी ह्यूज मानी जाती है ओपियम प्रोडक्शन। उसके बाद एज ऑफ नाउ जो दिल्ली में पॉइंट ऑफ सेल के सीजर्स हैं, वहाँ पर पता लगता है कि heroin gram normally two thousand rupees to three thousand rupees a gram के रेंज में वेरी करती है।
सबसे बड़ा सवाल ये है कि पुलिस के सख्ती के बावजूद ड्रग्स पैडलर देश के अंदर माल की सप्लाई कैसे कर रहे हैं। चिंता की बात यह है कि भारत जैसे युवा देश के लिए ड्रग्स की लत कहीं युवाओं का भविष्य खराब न कर दे। ईटीवी भारत के लिए अमित झा की रिपोर्ट।